Student welcome to my channel. आइए डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम लोग क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल को Factorise करने के लिए सीखते हैं। और यह एक टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है कि आप class 7 से जो ही ऊपर जाते हैं तो आपका हर एक क्लास में इस टाइप का क्वेश्चन मिलेंगे पढ़ने के लिए, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ये जानेंगे नहीं तो आपका कोई भी प्रॉब्लम सोल्यूशन नहीं होगा। तो आइए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि कैसे क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल को Factorise करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग तीन टाइप के क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल देखेंगे और बेसिकली इसी तीन टाइप का क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल को Factorise करने के लिए देता है। पहला देखिए टाइप ये है, आपको पता है कि क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल तीन टर्म होते हैं, A x square plus B x plus C जो होता है ये तीन टर्म दिया हुआ है। तो एक आपका क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल होगा जिसमें आपको Factorise करना होगा, तो तीनों टर्म दिया रहेगा, one two three, three terms दिए हुए हैं। दूसरा है, दूसरा टाइप का जो क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल को Factorise करने के लिए देगा, उसमें देखिए बीच वाला मिडिल वाला टर्म मतलब कि कोएफिशिएंट ऑफ एक्स का टर्म गायब है, एक्स वाला टर्म गायब हो गया है, ठीक है। तो और लास्ट वाला टर्म है, तो इस दो टर्म वाला ऐसा भी क्वेश्चन को देगा Factorise करने के लिए। और तीसरा है आपका जो लास्ट टर्म मतलब कोएफिशिएंट जो कांस्टेंट टर्म गायब है और बाकी एक्स स्क्वायर का टर्म और एक्स वाला टर्म इसमें दिया हुआ है, इसको भी Factorise करना है। तो ये तीनों टाइप का क्वेश्चन आपको Factorise करने के लिए देगा। तो इस वीडियो में हम लोग पहले टाइप वन को सीखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में टाइप टू, टाइप थ्री हम लोग सीखेंगे, ठीक है। टाइप वन आज बहुत अच्छी तरह समझेंगे, इसमें हमने बहुत सारे क्वेश्चन लिए हैं और बहुत सारे क्वेश्चन के थ्रू आप आसानी से समझ सकते हो। इसमें इजी भी क्वेश्चन लिए, हल्का क्वेश्चन भी लिए हैं और हार्ड भी क्वेश्चन लिए इसमें देखेंगे। और आज आप टाइप वन के, को Factorise करने के लिए अच्छी तरह से सीख जाओगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमने लिया है, एक है x square plus seven x plus twelve, इसको Factorise करना है, ठीक है। देखो बेसिकली आपने जब Factorise करते हैं इस टाइप का, तो इसके पहले और भी देखे होंगे कि आप जब कभी कॉमन फैक्टर करते हैं, कॉमन करते थे किसी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में, तो उसमें आपको ग्रुप होता था, ग्रुप बनता था। यहाँ ग्रुप नहीं बन रहा है बच्चों, ग्रुप मतलब दोस्त है, दो दो के है ना। यहाँ पे देखिए दो दो का ग्रुप नहीं बन पा रहा है, यहाँ पर तीन गो है तो या तो चार गो होना चाहिए था या तो दो गो होना चाहिए। ग्रुप करना मतलब कहने का मतलब इवेन, इवेन पद, इवेन टर्म होना चाहिए था, तो इवेन टर्म है नहीं, ऑड टर्म है। तो ऑड को पहले इवेन बनाने के लिए है ना, सबसे बीच वाला टर्म जो होता है ना, ये सेवन एक्स दिखा दे रहा है ना, मतलब इसको middle term कहते हैं। मिडिल टर्म को स्प्लिट किया जाता है, तोड़ा जाता है, दो ऐसे नंबर में तोड़ेंगे। अब तोड़ने का भी तो रूल होता है ना, तो तोड़ेंगे ऐसे कि आपको वही सेवन एक्स होना चाहिए। और कैसे होना तोड़ा जाता है, मैं इसी को इसी पर सबसे पहले कंसंट्रेट करेंगे। अगर इसको जिसको समझ में आ गया कि कितने, ए, क्या कैसे हम तोड़ेंगे, तो आपको ये क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। देखिए अब यहाँ देखिए, अब यहाँ पर पहले, पहले कोएफिशिएंट भी देख लो। पहले एक्स स्क्वायर में कुछ नहीं है, मतलब इसको क्या समझना है, वन समझना है, समझ गया ना। तो वन हो गया एक्स स्क्वायर के साथ, सेवन हो गया एक्स के साथ, और ये कांस्टेंट टर्म हो गया। हमें किसको तोड़ना है, middle term को तोड़ना है। कैसे तोड़ा जाता है, देखिए रूल क्या होता है।
तो ये जो एक्स स्क्वायर के साथ जो नंबर होगा मतलब कोएफिशिएंट होगा, और एक कांस्टेंट टर्म है, ये दोनों का प्रोडक्ट हम लेंगे पहले। ये दोनों का प्रोडक्ट कितना होगा, ये दोनों का प्रोडक्ट हो गया, देखिए वन में ट्वेल्व से इंटू करेंगे तो ट्वेल्व आएगा। और एक और बात, एक बात को ध्यान रखना है कि साइन को भी ध्यान देना है, साइन सबसे इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ प्लस है और ये भी प्लस था, इसलिए प्लस प्लस में गुना किया ना तो प्लस में ही बारह आया, ठीक है। और सम कितना होना चाहिए, सम मतलब किसका सम, जो इस, इस इसको हम तोड़ेंगे, सेवन एक्स को तोड़ेंगे दो नंबर में, तो टू नंबर्स का सम कितना होना चाहिए। देखिए यहाँ जो, जो एक्स का कोएफिशिएंट होगा विथ साइन लिख देना है। तो विथ साइन कहने का मतलब सेवन है प्लस में है तो यहाँ प्लस लिख देना है, मतलब कि प्रोडक्ट कितना होना चाहिए, फर्स्ट और लास्ट को गुना करके जो आएगा वो प्रोडक्ट होना चाहिए, और सम किसके बीच में, जो एक्स का कोएफिशिएंट होगा जो मिडिल में लिखा रहेगा वो आपका सेवन होगा, मतलब यहाँ सेवन है तो सेवन हो गया। अब इसी पे काम करना है आपको, अब बताना है, दिमाग लगाना है कि दो ऐसे नंबर्स लेने हैं जिसको गुना करने पे बारह आता है। तो ऐसी तो पॉसिबिलिटी बहुत सारा हो सकते हैं, चलो मैं पॉसिबिलिटी लग के देखता हूँ। तो देखिए बारह है तो बारह का आप एलसीएम ले लीजिएगा, ऐसे आप छोटे नंबर है तो आसानी से कर सकते हो। दो है छः लगाया, दो है तीन लगाया, तो देखिए दो दो तीन है, है ना। तो इसमें हमको दो दो नंबर का जोड़ा लगाना, दो दो नंबर का हमको फैक्टर बनाना है। तो हम मान लेते हैं कि एक दो नंबर ये लिए दो दो चार और तीन ले लिए, चार और तीन ले लिए तो बारह होता है। तो पहला क्वेश्चन मान लेते चार और तीन नंबर हमने ले लिया, ठीक है। और भी तो नंबर हो सकता है ना पॉसिबिलिटी। देखिए चार तीन नंबर ले लिए तो गुना करने पर बारह आ गया और जोड़ने पे सात आ गया, लेकिन और भी पॉसिबिलिटी हो सकता है, लेकिन हमको यहाँ पर सही करना है। देखो और भी पॉसिबिलिटी क्या क्या हो सकता है, हम यहाँ दो ले लेंगे और छः ले लेंगे, होगा कि नहीं, दो छः या छः दो दोनों एक ही है। और क्या हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है वन और ट्वेल्व भी हो सकता है, है कि नहीं। तो इतने सारे पॉसिबिलिटी हैं कि गुना करने पे ट्वेल्व आ रहे हैं, लेकिन सम करने पे दूसरा पॉसिबिलिटी क्या है, दूसरा कंडीशन है कि सेवन भी आना चाहिए, जोड़ने पे सेवन भी आना चाहिए। तो आप क्या से देख रहे हो कि सही कौन हो रहा है, चार तीन का गुना करें, फोर थ्री का गुना करेंगे तो ट्वेल्व हो रहा है, और जोड़ने पे भी क्या हो रहा है, देखिए फोर में तीन से गुना करेंगे तो ट्वेल्व हो गया, और फोर में तीन से जोड़ेंगे तो सात हो गया। तो सही आंसर कौन हो गया, मेरा यही हुआ, मतलब जो मिडिल टर्म जो टूटेगा वो सेवन फोर और थ्री में टूटेगा। इसको नहीं तोड़ सकते हैं टू और सिक्स क्यों नहीं, क्योंकि दो गुना करने पे तो ट्वेल्व आ रहा है लेकिन जोड़ने पे आठ आ रहा है, ये भी है जोड़ने पे थर्टीन आ रहा है, तो ये दोनों गलत हो रहा है, ठीक है, ये सही मेरा हो रहा है। बात समझ में आया कैसे नंबर पता किया जाता है। तो आप एलसीएम लेके बगल में पता कर लीजिएगा, चाहे दो दो नंबर का जोड़ा लगा लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए अब क्या करना, कुछ नहीं, तो पहला टर्म है और लास्ट टर्म, पहला टर्म और लास्ट टर्म को हम कुछ भी नहीं किए हैं, किसको तोड़ रहे हैं, बीच वाला को तोड़ रहे हैं। तो बीच वाला को तोड़ रहे तो पहला वाला टर्म को उसी तरह लिख देंगे एक्स स्क्वायर प्लस, अब बीच वाला को तोड़ रहे हैं, इसको दो नंबर में तोड़ रहे हैं ना, तो दो नंबर में तोड़ रहे हैं बच्चों, तो एक पहले देखो यहाँ पे आ रहा है एक फोर एक थ्री। अब कोई बच्चा बोलेगा सर कि पहले फोर लिखेंगे पहले थ्री लिखें, तो आप डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट हो, मतलब कि आप के आगे पीछे किसी को भी लिख सकते हो। तो देखो हम एक्स वाला को तोड़ा है ना, तो ध्यान देना हम एक्स में लिखेंगे, तो पहले फोर एक्स लिख दिया मान लेते हैं, ठीक है, और प्लस में क्या लिख दिया थ्री एक्स, समझ में आ गया। अब देखो यहाँ फोर एक्स और थ्री एक्स को जोड़ेगा तो सात भी सेवन एक्स भी आ गया, और दोनों को गुना करने पे भी बारह आ गया, तो सही सही हो गया। और लास्ट वाला को टर्म को उसी तरह लिखना है, कुछ भी डिस्टर्ब नहीं करना है, खाली बीच वाला टर्म जो है सेवन एक्स की जगह पे ये हो गया टर्म आ गया, और फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म को कुछ भी नहीं करना है। बात समझ में आ गई? चलो समझ में आते जाएगा, ध्यान दीजिए। अब क्या करना है आपको, अब इसके बाद कॉमन, आपको कॉमन करने के लिए सिखाया जाता है, इस टर्म में से कॉमन करना है और ये दोनों में से कॉमन करना है। चलिए तो ये दोनों में से कॉमन देखो, एक्स स्क्वायर का मतलब क्या होता है, एक्स स्क्वायर का मतलब होता है एक्स गुने एक्स, दो बार एक्स हो गया, आप देखे होंगे। और फोर एक्स का मतलब क्या होता है, फोर एक्स का मतलब देखो, फोर एक्स का मतलब होता है यहाँ पे फोर गुने एक्स लिखते हैं कि नहीं, तो बताओ ये दोनों में क्या कॉमन है, एक एक्स कॉमन हो रहा है, तो एक्स कॉमन है तो इसी कॉमन नंबर को हम एक्स कॉमन कर लिए और इसके बाद ब्रैकेट दे दिए। यहाँ तक समझ में आ रही है। चलिए तो अब हमने एक्स कॉमन किया तो पहला में क्या बच गया, एक एक्स बचा, मतलब यहाँ पर दो गो एक्स था ना, तो एक एक्स बच गया, तो एक एक्स लिख दिया। किसका साइन आ गया, प्लस का, प्लस लिख दिया। ठीक है, समझ में आ रहा है। अब इसमें इसमें से भी एक्स कॉमन किए हैं तो एक्स कॉमन किया तो क्या बचा, फोर खाली बचा है, देखो यहाँ फोर बचा हुआ है तो यहाँ फोर लिख दिया और इसके बाद ब्रैकेट बंद कर दिया। इस तरह के ध्यान देना है, जो कॉमन करेंगे आगे लिखेंगे, अब ब्रैकेट के अंदर में जो बचेगा वो लिखेंगे। अब चलिए ये दोनों में देखिए, ये दोनों पहले प्लस प्लस है, सही बात है। देखो यहाँ पे थ्री एक्स है और ट्वेल्व है, तो यहाँ तो एक्स इसमें है, एक्स इसमें नहीं है, तो एक्स तो कॉमन होगा नहीं। अब देखते हैं तीन और बारह, तो इसको क्या, इसको भी लिखते हैं, थ्री एक्स को क्या कैसे लिख सकते हो, तीन गुने एक्स लिख सकते हो, और बारह को तुम कैसे लिख सकते हो, बारह को लिख सकते हो दो गुने दो गुने तीन लिख सकते हो। तो क्या देख रहे हो, दोनों में क्या कॉमन है, तीन कॉमन है, मतलब दोनों दोनों नंबर किस नंबर से डिविजिबल है, तीन से, किस नंबर से डिविजिबल है, तीन से, तो यही तीन कॉमन हो गया, तो प्लस में तीन हो रहा है, प्लस में तीन लिख देना है। और अब ब्रैकेट कॉमन जो लिखते हैं आगे लिखते हैं, उसके बाद तो ब्रैकेट में करके लिखते हैं ना, तो ब्रैकेट कर दिए, तो पहला में तीन कॉमन कर लिया, तो देखो तीन कॉमन खाली क्या बचा, एक्स बचा। यहाँ भी देख सकते हो तीन में एक्स बचा, मतलब तीन गुने एक्स, यहाँ गुना के रूप में समझना है, तो एक्स बच गया, तीन में एक्स गुना थ्री एक्स आ जाएगा ही, और साइन किसका आ गया, प्लस आ गया। अब देखिए तीन में यहाँ क्या किए थे, तीन कॉमन किया था तो दो दूनी चार बच गया, दो को दो बचा, दो दूनी चार, तो यहाँ चार लिख देंगे, ब्रैकेट बंद हो गया। समझ में आ गई ना। चलिए बढ़ाइए। अब इसके बाद क्या होगा, अब देखिए यहाँ ध्यान देना एक बार और बात को, जब आप गुना फैक्टर करोगे तो दो ये जो x प्लस फोर और एक्स प्लस फोर ये दोनों में सेम आना चाहिए। अगर अलग अलग आ रहा है ना तो समझो कि तुम्हारा गलती आ रहा है, तो उसको सही करना है। ये दोनों में सेम आएगा, ये बाइनोमियल कॉमन हो जाएगा, दो टर्म वाला कॉमन हो जाएगा। तो अब हम दोनों के बदले में एक लिख देंगे एक्स प्लस फोर, इसमें से भी एक्स प्लस फोर, इसमें से भी एक्स प्लस फोर कॉमन कर लिए, तो कॉमन करके यहाँ ब्रैकेट में लिख दिया। और तब पहला में क्या बचा, देखो पहला में एक्स बचा, तो इसको भी ब्रैकेट देके एक्स लिखेंगे, और ये क्या है प्लस थ्री, तो प्लस थ्री।
और इसके बाद ब्रैकेट बंद कर देंगे, यही आपको Factorise हो गया। बात समझ में आई? बहुत ही आसानी से आप अच्छी तरह समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। चलिए सेकेंड क्वेश्चन हमने लिया है, three x square plus seventeen x plus fourteen को Factorise करना है। तो कैसे करेंगे, इसमें भी वही करना है आपको। क्या बताया था मैंने, मैंने बताया कि यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक्स स्क्वायर के साथ तीन है और ये फोर्टीन है, तो ये दोनों को पहले मल्टीपल करेंगे तो कितना आएगा, तो यहाँ पे प्रोडक्ट आना चाहिए, प्रोडक्ट आना चाहिए कितना, थ्री में फोर्टीन से इंटू करोगे तो three into fourteen that is a forty two हो गया ना। और सम कितना आना चाहिए, सम मैंने बताया हूँ सेवनटीन के बराबर होना चाहिए। सबसे पहले हमने लिख लिया, ठीक है। चलो तो हमें क्या करना है, अब यहाँ टू नंबर ऐसे लेने हैं जिसको है ना मल्टीप्लाई करने पे फोर्टी टू आता है और ऐड करने पे सेवनटीन। तो यहाँ ये क्लियर दिखाई दे रहा है, फोर्टीन और थ्री को ले लेंगे तो आसानी से हो जाएगा। ऐसे आप करके भी देख सकते हो, फोर्टी टू को करोगे तो टू टाइम लगेगा, ट्वेंटी वन हो गया, थ्री टाइम लगा सेवन, ठीक है। अब इसी में से हम क्या नंबर ले लेते हैं जो कि हमको क्या कर रहे हैं, जोड़ने पर कितना आना चाहिए, सेवनटीन आना चाहिए, ठीक है। और गुना गुना करने पर फोर्टी टू, तो हम एक नंबर लेते हैं सेवन और टू ले लेते हैं, सेवन टू मतलब फोर्टीन और थ्री ले लेते हैं। तो यहाँ पॉसिबल क्या हो गया, फोर्टीन और थ्री। ऐसे आप ऑप्शन में भी कभी कभी आप देख देख के कर सकते हैं कि फोर्टीन और थ्री लेंगे तो सेवन जोड़ने पर सेवनटीन और फोर्टीन थ्री जा कितना होता है फोर्टी टू, ठीक है। तो ये मेरा सही नंबर हो गया फोर्टीन और थ्री। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, मैंने बोला था कि पहले टर्म को कुछ नहीं करना है, उसको रखना है, थ्री एक्स स्क्वायर हो गया इसी तरह, ठीक है। प्लस इसको तोड़ के लिखना है तो कितना लिखेंगे, fourteen x plus three x लिख दिया, ठीक है। आप प्लस फोर्टीन, समझ गए। इसको थ्री एक्स को आगे भी लिख सकते थे और फोर्टीन को फोर्टीन एक्स को पीछे भी लिख सकते हैं। चलिए इसके बाद आपको कॉमन करना है, तो कॉमन कैसे करेंगे, three x square, three x square का मतलब क्या होता है, थ्री एक्स स्क्वायर मतलब है थ्री गुने एक्स गुने एक्स हो गया। तो हमें किसमें कॉमन करना है, इस दोनों में से टर्म में से कॉमन करना है। तो आप ऐसे कर लो, और फोर्टीन एक्स को कैसे करोगे बताओ, फोर्टीन एक्स को लिख दो two into seven into x, ऐसे समझ सकते हो, समझ रहे हो ना। तो अब जब ऐसे समझोगे तो कैसे करोगे बताओ, ये दोनों में कॉमन क्या दिखाई दे रहा है, तो एक्स कॉमन दिखाई दे रहा है, और कोई कॉमन है नहीं, कोई भी कॉमन दिखाई नहीं, खाली एक्स कॉमन हो रहा है। तो खाली हम एक्स कॉमन करेंगे, तो कॉमन वाला को आगे लिखेंगे, उसके बाद ब्रैकेट देंगे। तो देखिए हमने खाली एक्स कॉमन किया है, तो यहाँ नंबर थ्री है तो थ्री तो रहेगा ही ना, यहाँ भी देखो थ्री है, थ्री एक्स बच गया, तो यहाँ थ्री एक्स लिख देंगे। प्लस देखो ऐसे करके आप धीरे धीरे सीखोगे ना तो सब समझ में आते जाएगा। और जैसे जैसे आप मैच्योर होंगे, जैसे जैसे आप बनाना सीख जाएंगे तो आपको ये लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे x कॉमन किया तो थ्री एक्स बचा पहला में, और इसमें क्या बचा, पहले उसके पहले साइन प्लस दे देना, और देखो इसमें क्या बचा, खाली x कॉमन किया तो फोर्टीन बचा। देखो यहाँ फोर्टीन टू सेवन जा फोर्टीन, तो यहाँ फोर्टीन लिख देना, ब्रैकेट बंद कर दिए।
उसके बाद देखो ये दोनों में से कॉमन करना है, तो ये दोनों में से प्लस है तो प्लस हो गया यहाँ पर, सही है। ये दोनों में भी नंबर कोई कॉमन नहीं हो रहा है, क्योंकि देखिए थ्री एक्स को थ्री गुने एक्स लिख देंगे और फोर्टीन को क्या लिखते हैं, टू इंटू सेवन, कोई भी कॉमन नहीं हो रहा है, तो नंबर कोई कॉमन भी नहीं हो रहा और एक्स भी कोई कॉमन नहीं रहा, तो अब तो बहुत दिक्कत हो गया। जब कोई भी कॉमन नहीं हो रहा है तो मेरा एक है ना, एक तो सबका कॉमन होता है, एक तो सबका कॉमन फैक्टर होता है, इसलिए हम आगे एक लिख देंगे। कुछ नहीं कॉमन है तो एक कॉमन करना है, तो एक कॉमन किए तो जो है वही लिख देना है, थ्री एक्स प्लस फोर्टीन। और मैंने ये भी बताया था कि ये जो फैक्टर आएगा वही यहाँ भी होगा, क्या सही है? हाँ, थ्री एक्स प्लस फोर्टीन यहाँ भी है, थ्री एक्स प्लस फोर्टीन यहाँ भी है। तो अब दोनों में से एक बार लिखेंगे थ्री एक्स प्लस फोर्टीन लिख दिया, लिख दिया ना। तो पहला में क्या बचा हुआ है, एक्स बचा हुआ है, दूसरा में क्या बचा हुआ है, प्लस में एक बचा हुआ है, इसको भी ब्रैकेट के साथ लिख दिए, ये आंसर हो गया। तो समझ गए, ये दो क्वेश्चन आप आसानी से समझ रहे हैं। चलो ये तो मैंने प्लस वाला देखा, अगर इस कहेंगे कि अगर सर माइनस वाला आएगा तो कैसे बनाएंगे, तो माइनस वाला क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, देखते हैं question number three. Question number three क्या है आपके पास है, x square minus two x minus eight, इसको आपको Factorise करना है। चलिए वही नहीं इसमें भी रूल लगाएंगे, बस जो इसमें लगाए थे इसमें लगाएंगे। यहाँ प्रोडक्ट कितना होगा बताओ, यहाँ पे प्रोडक्ट वही होगा, देखिए यहाँ पर वन है, वन में माइनस एट से गुना करेंगे, ध्यान देना वन में माइनस एट से गुना करेंगे तो माइनस एट, मतलब प्रोडक्ट माइनस एट आना चाहिए, और सम कितना होना चाहिए, सम होना चाहिए माइनस टू। पहले ये लिख दिया हमने, बात समझ में आ रही है। चलो तो एट का फैक्टर हो गया, तो आप उसी तरह एट का माइनस तो ठीक है। अब यहाँ से कॉमन सेंस लगाना है, कॉमन सेंस ये लगाना है कि देखो दो नंबर को गुना करने पे, दो नंबर को प्रोडक्ट करने पे माइनस कब आता है, या इधर एक प्लस में होना चाहिए एक माइनस में होना चाहिए। बात को समझ में आ रही है, जब एक प्लस एक माइनस को गुना करेंगे तब ना माइनस में आएगा, तो ठीक है, एक मेरा प्लस एक माइनस में है। दूसरी बात यह है कि जोड़ने पर उसी नंबर को जोड़ने पर माइनस में कब आएगा, मतलब माइनस वाला ज़्यादा होगा। जैसे समझो एग्जाम्पल के थ्रू मैं समझाता हूँ, जैसे आपके पास मान लेते हैं कि टू को माइनस थ्री से गुना करना है, टू और माइनस थ्री लेंगे तो दो और माइनस थ्री में गुना करेंगे तो माइनस छः, सही है। देखो एक प्लस लिए है एक माइनस लिए है तो गुना करने पर माइनस आ रहा है कि नहीं, और जोड़ने पे जोड़ने पे माइनस वाला ज़्यादा हो रहा है, है ना, तो माइनस वाला जोड़, इसको जब जोड़ दोगे दोनों के बीच में तो जोड़ दोगे तो माइनस वन आया, तो उसी तरह हमको समझना है। तो चलो यहाँ फिलहाल मेरे एक देख लेना है प्लस में एक माइनस में, ये पता हमको नंबर चल गया कि प्लस एक माइनस में लेना है। तो देखिए गुना करने पे एट होना चाहिए, ठीक है, और जोड़ने पे जोड़ने पे दो होना चाहिए। तो कौन होता है नंबर का पॉसिबिलिटी क्या हो सकता है, तो आठ है आपके पास, पता है कि चार दूनी आठ होता है, दो जगह आठ, तो दो चार हम नंबर ले लेते हैं, तो दो चार लेंगे तो ध्यान देना है दो को प्लस में लेंगे और चार को माइनस में लेंगे। ये बात समझ में आया नहीं आया? कैसे देखो, यहाँ से माइनस प्लस आए तो कुछ उलझना नहीं है, बहुत सिंपल है, वही है जैसे उसमें बनाए उसमें यही भी है, ये अलग नहीं है बच्चों, ठीक है, वही सेम क्वेश्चन आपको है। यहाँ पे देखिए हमने क्या रखा, दुगुना करने पर देखो माइनस आठ आ रहा है कि नहीं, ये प्लस माइनस क्यों लिया, देखो यहाँ पर प्लस माइनस लेके यहाँ पर माइनस में प्रोडक्ट में माइनस में आ रहा है, तो हम एक प्लस एक माइनस लेंगे ही, और जोड़ने पे माइनस में आ रहा है तो माइनस वाला ज़्यादा लेंगे, बाकी तो वही सब है। दो चार जैसे दो चार को गुना करते तो आठ होता है, तो ये मेरा सही नंबर हो गया। एक प्लस में दो लेंगे और माइनस में चार लेंगे, सही सही बैठ रहा है। अब इसी को बात को यहाँ पर लिख देना है, तो आगे वाला तो ऐसे ही रख देना है एक्स स्क्वायर, और देखिए ये वाला माइनस टू एक्स इसका सब साइन खत्म हो गया। अब यहाँ जो आएगा वो लिखना है, तो यहाँ क्या आ रहा है, तो प्लस में टू है तो टू एक्स लिख देंगे, और माइनस में कितना है फोर एक्स है, और एट को तो उसी तरह उतार देना है, एट को उतार दिया। चलिए बढ़ाइए, अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है आपका, इसके बाद इसमें से कॉमन क्या हो गया, माइनस फोर कॉमन होगा, माइनस फोर क्योंकि फोर से दोनों कट गया तो माइनस फोर हो गया, तो पहला बच गया एक्स, और देखो माइनस कॉमन किया, ध्यान देना इस बात को, माइनस कॉमन किया तो प्लस में बच गया यहाँ पे टू। देखिए ये दोनों सेम आए, x plus two x plus two. अब यहाँ पर एक्स प्लस टू लिख देते हैं, तो पहला में क्या बच गया एक्स और माइनस फोर, इसको ब्रैकेट देख के लिख दें, Factorise हो गया। बात समझ में आ गई किस तरह के बनते हैं क्वेश्चन। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन इसी में है फोर नंबर, ठीक है, ये फोर टाइप का क्वेश्चन अलग टाइप का है। देखिए कांस्टेंट में यहाँ प्लस है अलग नहीं है, ये भी उसी तरह के हैं। आपको यहाँ पर प्रोडक्ट कितना के बराबर लिख देना है, जल्दी बताइए। प्रोडक्ट आपको लिखना है, देखिए यहाँ पे चार है, चार और एक, चार में एक से गुना करेंगे तो प्रोडक्ट चार होना चाहिए, और सम किसके बराबर होना चाहिए, सम होना चाहिए। देखिए कितना है, माइनस फोर के बराबर, माइनस फोर के बराबर। अब यहाँ बात ध्यान एक भी देना है कि प्रोडक्ट करने पे प्लस आ रहा है, जोड़ने पे माइनस आ रहा है। तो आप बताओ प्रोडक्ट करने पे प्लस आ रहा है, है ना, और अगर जोड़ने पे माइनस आ रहा है तो दोनों का साइन क्या होना, माइनस माइनस रहा। क्यों? क्योंकि माइनस माइनस को गुना करेंगे तो आपको प्लस मिलता है, लेकिन प्लस प्लस को गुना करते तो प्लस भी मिलता है, लेकिन माइनस नहीं ना आएगा जोड़ने पे, इसलिए माइनस माइनस को जोड़ेंगे। माइनस जैसे माइनस टू को माइनस थ्री के साथ जोड़ते हैं तो माइनस पाँच आता है कि नहीं, तो ये दोनों का साइन यहाँ पर ध्यान देना है, दोनों का साइन क्या माइनस माइनस में आएगा जो नंबर लेंगे। अब ये सिंपल हो गया, आपको एक दो ले लेना है, एक और दो ले लेना है। देखिए कितना आसानी हो गया, क्योंकि दो दो को गुना करेंगे तो चार और दो दो को जोड़ेंगे तो चार ही आएगा। तो ये मेरा सही नंबर हो गया माइनस टू माइनस टू। तो आपको यहाँ लिख देना है फोर एक्स स्क्वायर को कोई डिस्टर्ब नहीं करना है, आगे वाला को बीच वाला को खाली डिस्टर्ब करना है। इसके जगह पर कुछ भी ऊपर वाला का साइन ध्यान नहीं देना है, यहाँ का साइन ध्यान देना है। तो माइनस में टू एक्स है, माइनस में टू एक्स हो गया और प्लस में वन हो गया। चलिए अब इसके बाद कॉमन करना है, दोनों में से कॉमन क्या होगा, तो एक एक्स कॉमन होगा। आज चार और दो किस नंबर से कटने वाला है, फोर टू टू से कटेगा, तो टू एक्स कॉमन कर लेंगे। तो टू एक्स करें तो दो दो नहीं चार, यहाँ दो एक और बच गया और एक एक्स भी बच गया, और ये पूरा टू एक्स कॉमन कर लिए हैं तो कुछ नहीं बचा, मतलब वन बचा, ठीक है।
फिर यहाँ देखो, यहाँ ध्यान दे, इसमें से कुछ भी कॉमन नहीं हो रहा है, तो कुछ भी कॉमन नहीं, तो मैंने बोला था कि वन कॉमन हो रहा है, लेकिन उसके पहले माइनस लगा हुआ है, तो माइनस वन कॉमन कर लिए। तो माइनस वन कॉमन कर, तो ध्यान देना थोड़ा बात को, यहाँ पर बहुत ध्यान देने वाला बात यह है कि माइनस ले लिए वन कॉमन, तो देखो ये अंदर का साइन जो होता है, ये दोनों का साइन जो होता है, ये दोनों का साइन में चेंजिंग आ जाएगा। ये माइनस में रहेगा तो ये प्लस लिख दिए, और वन प्लस में है तो ये माइनस में हो गया। और बेसिकली ये भी देखो यहाँ मैच कर रहा है two x minus one, two x minus one. अगर नहीं आता तो कॉमन सेंस लगा के यार इसको भी टू एक्स माइनस वन ही लिख देना। चलो देखो अब यहाँ पे दोनों में से two x minus one common हो रहा है, और पहला में भी क्या बचा हुआ है, टू एक्स बचा हुआ है, और इसमें क्या है माइनस वन, ठीक है। तो इस तरह का आंसर हो गया। तो आई होप ये आप टाइप वन टाइप का क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल का फैक्टराइज करना आप अच्छा आसानी से सीख गए होंगे। और कोई भी डॉट है इसमें देखिए और भी बहुत सारा क्वेश्चन दिया रहता है, रूट वाला भी दिया रहता है, लेकिन हमेशा तीन गो टर्म दिया रहेगा, तीन टर्म हमेशा दिया रहेगा। तो तीन टर्म का रूल हमेशा उसी तरह रहता है, प्रोडक्ट और सम के अनुसार से ही हम लोग बनाते हैं, मिडिल टर्म स्प्लिट करके ही बनाते हैं। तो आई होप ये सारे क्वेश्चन को अच्छी तरह समझ गए होंगे, और अब इस तरह का क्वेश्चन जब भी दिया रहेगा तो आप आसानी से बताएं बना देंगे। और आप कमेंट कीजिए कि सर नेक्स्ट टाइप का टाइप टू का क्वेश्चन हमको फैक्टराइज करने के लिए सिखाइए, तो मैं टाइप टू का बताऊंगा और जल्दी ही टाइप टू का क्वेश्चन मैं आपको वीडियो अपलोड कर दूंगा। Thank you.